So hello everyone, Akash Rao from this side. So ये वीडियो में एक बार फिर से एक वीडियो ला रहा हूँ जिसमें टेस्ट टू के बारे में जो बताना चाह रहा हूँ कि मैंने इस टेस्ट का टाइम फिक्स कर दिया है। अभी मैं जो है आपको टाइम भी बता दे रहा हूँ वो कब होगा, डेट फिक्स नहीं हुआ है अभी। डेट जो है वो भी मैं उसके लिए भी कुछ खास है, डेट के लिए कुछ खास है, बट उससे पहले टाइम एंड उसके रीजंस मैं बता दे रहा हूँ। उसके रीजंस क्या है। तो टाइम जो है मैं डिसाइड किया हूँ, बहुत लोगों ने भी ये बोला है एंड लगभग 40-50 लोगों से मैंने बात किया है, उसके बाद ही मैं ये टाइम बता रहा हूँ। ये 12 पीएम नून, आफ्टरनून जो 12 बजे दोपहर का टाइम है, इसी टाइम पे आपका टेस्ट होगा। एंड मैं आगे से जितने भी टेस्ट होंगे उसको मैं इसी टाइम पे लूँगा या इससे एक घंटा इधर उधर, but time should be in morning और आफ्टरनून। मैं इवनिंग में, नाइट में नहीं रखूँगा टेस्ट का टाइम। इसके लिए रीजंस भी मैं बता दे रहा हूँ क्यों नहीं रखूँगा, क्योंकि मुझे पता है टेस्ट का टाइम क्या होना चाहिए, कब होना चाहिए, कब टेस्ट लेने से इफ़ेक्टिव होता है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहला जो है रात में टेस्ट जो होता है, जैसे सात पी एम, आठ पी एम ये जो होता है, तो रात में टेस्ट नहीं लूँगा। इसका कारण क्या है कि दिन भर जो आप लोग काम करोगे, ऐसा तो नहीं है दिन भर अभी बैठ के जो आज टेस्ट है उसका ही पढ़ाई करते रहोगे, करोगे, लेकिन घर के भी आ, कुछ काम होते हैं जो आपकी जिम्मेदारियां हैं, आपको ही करने हैं, उसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है फैमिली में कि ये काम मैं नहीं करता हूँ वो कर देंगे, ऐसा अगर नहीं है। आ, खास करके मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि दिन भर जो काम करते हो आप लोग, चाहे वो इंजॉय करो या पढ़ो या काम करो, कुछ भी करो, तो उसमें जो है आपका एनर्जी लॉस हो जाता है। और आप भी जानते हो जब जो हमारा बॉडी है टायर्ड हो जाता है, थका हुआ महसूस करता है, तो हमारा ब्रेन जो है काम करना बंद करता है, उसकी रिकॉल पावर जो है कम हो जाती है। याद रखने और जो याद किया है उसको रिकॉल करने की क्षमता कम हो जाती है। तो इस वजह से रात में जो है टेस्ट जो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है देने में, आपने जो पढ़ा होता है वो आप नहीं, मतलब रिकॉल नहीं हो पाता है जल्दी। और इसमें बात की जाए लड़कियों के बारे में, खास करके मैं कुछ बोलना चाह रहा हूँ। इसमें जो है लड़ कुछ लड़कियां ऐसी हैं जिनसे मैंने अभी बोला, मैंने तीस से चालीस उससे ज़्यादा लोगों से बात किया हूँ, उसमें गर्ल्स का ये कंसर्न रहा है। आ, वैसे मैं देखो टेस्ट जो है इसी टाइम पे लेता हूँ, बट ये यूट्यूब पर जो है ना इस टाइम पे मैं आ, इस टाइम पे मैं ऑनलाइन स्टूडेंट वालों जो लोग आप बोलते हो वही टाइम में रख देता हूँ, नहीं तो अपनी मर्जी से तो मैं ये टाइम पे ही लेता हूँ, सुबह के टाइम में दस बजे, बारह बजे, एक बजे, आ, ऐसे करके। तो इसमें मैं बताना चाह रहा हूँ कि आपको ये जो कुछ गर्ल्स है और इनका जो रीज़न है बहुत ही सही है। गर्ल्स को जो है घर का खाना बनाना होता है। कुछ गर्ल्स तो ऐसी है जिनके ऊपर घर का सारा काम है, क्योंकि उनके जो है मम्मी शायद काम करने के लिए कैपेबल ना हो, उम्रदार हो, तो यही घर की जिम्मेदारियाँ संभालती है। खाना बनाना हो गया, बर्तन धोना हो गया, घर की साफ़ सफाई करना हो गया। तो अगर मान लो दिन भर कोई गर्ल्स ये काम कर रही है, खाना बना रही है, बर्तन धो रही है, दो टाइम तीन टाइम दो टाइम खाना बनाना होता है सुबह में और शाम में, उसके बाद घर की साफ़ सफाई करनी होती है, तो वो तो फिर इतना काम करने के बाद कोई टेस्ट के लिए कैसे पढ़ेगा, आप ही बताओ। तो टेस्ट के लिए वो पढ़ नहीं पाती है, काम में ही उलझी रहती है और इस वजह से काम में रिवीजन भी नहीं कर पाती। एंड रिवीजन नहीं करोगे तो आप सात बजे आठ बजे जो भी टेस्ट होगा वो आप नहीं दे सकते हो। दोगे रिकॉल तो होगा नहीं, अच्छा से याद नहीं होगा, तो आप फिर टेस्ट में परफॉर्म जो है वो नहीं कर पाओगे। तो मैं यही बात बताना चाह रहा हूँ कि ये गर्ल्स का जो रीजन्स होता है वो बहुत सही रीजन है, जेन्युइन रीजन है, इस पर जो है सभी को कंसीडर करना चाहिए। एंड I hope आप सभी लोग इस पे एग्री कर रहे होगे। बॉयज़ की भी बातें हैं, ऐसी नहीं है बॉयज़ जो है फ्री रहते हैं, बॉयज़ की भी है। लॉकडाउन चल रहा है जिसमें उनको राशन लाना होता है, घर के सामान कर खर्चे, ये जो भी बाहर की चीज़ें हैं वो जो है इन्हीं को करना होता है। एंड कुछ कुछ तो बोल रहे हैं कि सर मैं पार्ट टाइम जॉब भी करने जा रहा हूँ, लॉकडाउन में जो है पैसे की कमी है, आ, पापा का काम नहीं हो रहा है तो मुझे ही काम करना पड़ रहा है। तो इसके लिए अब बताओ, जो लड़का पार्ट टाइम जॉब करने जा रहा है वो दिन भर जॉब करके काम करके आएगा तो पढ़ा तो है नहीं, रिवीजन तो कर पा नहीं रहा है, वो अचानक से टेस्ट देने बैठेगा तो पहले से तो शरीर लड़कियों का लड़कों का थका हुआ है। स्टूडेंट हो आप लोग, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हो गए हो, स्टूडेंट हो, आपका शरीर जो है थका हुआ है, तो आप थके हुए शरीर में जो है टेस्ट देना मतलब समझ रहे हो एक आवर, और ये जो अपकमिंग टेस्ट है वो तो वन एंड हाफ आवर का टेस्ट है, तो कंटिन्यू लिखना होता है, कंटिन्यू आप जानते हो मार्जिन खींच दिए हो, लिख रहे हो, एकदम कंटिन्यू लिखना। एक तो ऐसे ही थके हुए हो और इतना कंटिन्यू कैसे कोई कर सकता है, नहीं कर सकता है। एंड इसीलिए मैं रात को टेस्ट नहीं लूँगा, दिन में ही टेस्ट लूँगा, क्योंकि देखो अगर बारह बजे का टेस्ट होगा तो लड़कियाँ क्या कर सकती है, लड़के क्या कर सकते हैं, सुबह सुबह उठकर पढ़ सकते हैं। लड़कियाँ जो है घर का जो खाना बनाती है वो एक एक टाइम के लिए किसी और को बोल सकती है कि आज का सुबह का खाना आप बना लो क्योंकि मेरा टेस्ट है तो मुझे पढ़ना है, आ, मुझे पढ़ना है, आप खाना बना लो, मैं शाम का खाना बना लूँ। क्योंकि टेस्ट जो आप दे दोगे बारह से लेकर डेढ़ बजे तक, तो टेस्ट के बाद तो आप फ्री हो जाओगे, सही बोल रहा हूँ, टेस्ट के बाद फ्री हो जाओगे, फिर उसके बाद खाना बनाओ, जो करना है करो। बॉयज़ का भी वही है, अगर आप सुबह में दस बजे, ग्यारह बजे, नौ बजे जब भी बाहर से राशन लाने जाओ, घर का सामान लेने जाओ, ग्रोसरीज लेने जाओ, ये सब जो भी इसेंशियल चीज़ें जो लेने जाने पड़ती है वो आप भी अपने किसी भैया को या छोटे भाई को या अपने मम्मी पापा को बोल सकते हो कि आप जाकर ले आइए, मेरा आज टेस्ट है तो आज मुझे पढ़ना है सुबह से लेकर के ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक अच्छे से रिवीजन करना है, बारह बजे से मेरा टेस्ट है, उसके बाद उसके बाद जो जो काम होगा मैं फ्री हो जाऊंगा, मैं करूंगा। तो घर वाले आराम से मान जाएंगे, क्योंकि घर वाले भी तो आपका भला ही चाहते हैं। तो बस कुछ यही बातें थी, तो इस वजह से ही मैं जो है इस टाइम पे नहीं ले पाऊँगा सात बजे आठ बजे। एंड मैं तो ले पाऊँगा क्योंकि भले ही मैं दिन में कुछ काम करता हूँ, जितना भी काम करता हूँ, बट मेरा क्या है, मेरा तो पेपर जो है बना दिया रहता हूँ, मुझे सिर्फ सेंड करना है। बट असली लगड़ाना मेहनत करना, मैं तो तलवार बना दिया, बट तलवार को धार बनाना तो अब आप लोग का काम होता है। लिखते जाओ लिखते जाओ, डेढ़ घंटे का पेपर है, कम से कम तो आपको सात से आठ पेज कंटिन्यू लिखना होता है, याद कर करके कर करके। हाँ, तो ये सच में बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क होता है। तो इसीलिए यही सब कुछ कारणों है, जैसे मैंने बता ही दिया कि दिन भर के थके हारे होने के बाद जो है टेस्ट देने बैठ तो जाओगे, टेस्ट दे भी दोगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होगी टेस्ट में। एंड एफिशिएंसी की परसेंटेज जो है आपको कहीं ना कहीं बहुत हाई रखनी होती है। इसी वजह से जो है कहा जाता है जब आपका एचएस का जो एग्ज़ाम होगा उस टाइम पे जो है घर वाले भी आपको मना कर देते हैं, कुछ काम मत करो, तुम लड़कियां हो तो बोल देंगे तुम अभी खाना मत बनाओ, ये दस दिन पंद्रह दिन एग्ज़ाम जो चलेगा आप खाना मत बनाओ, बर्तन मत धो, घर साफ मत करो। लड़कों लोग को भी बोल दिया जाएगा कि भाई पबजी खेलना बंद कर दो। लड़कियां लोगों का तो टिकटॉक अगर करके एंजॉय करती है तो वो बंद ही कर दो, टिकटॉक ऐसे बंद ही हो गया, बहुत अच्छा भी हुआ है। पबजी भी बैन होना चाहिए था, बट वो चाइनीज़ नहीं है इसीलिए बच गया। तो पबजी खेलना बंद कर दो, घर के जो बाहर के काम होते हैं लड़कों लोग वो बंद कर दो और एचएस पे फोकस करो, क्योंकि एक दिन का जो गैप होता है एग्जाम के बीच में, एक दिन का गैप होता है। एंड बिलीव करो ये बात भी कहा जाता है कि एग्ज़ाम से पहले एग्ज़ाम देने निकलो या जब भी एग्ज़ाम दो, टेस्ट दो, उससे आधा घंटा जो है शांत मन से बैठना चाहिए या टहलना चाहिए, जिससे आपका ब्रेन शांत हो। और जब ब्रेन शांत हो जाता है तो रिकॉल पावर जो है वो ब्रेन की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे आप टेस्ट देने बैठोगे, जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है उसका आंसर जैसे रिकॉल करोगे तुरंत क्लिक कर दिया, आपका ब्रेन जो है क्लिक कर देगा कि ये तो ये आंसर होगा, और आप धड़ाधड़ धड़ाधड़ लिख लोगे। एंड और दिन भर जो है करोगे तो लड़के लड़कियां ये काम वो काम करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका ब्रेन जो है चारों तरफ फैला हुआ होता है। और जब टेस्ट देने बैठोगे तो जो आंसर लिखना है वो आंसर तो क्लिक ही नहीं होगा, क्योंकि आप दिन भर में बहुत सारे काम कर रहे थे तो वो सब चीज़ें ब्रेन में चल रही है, घूम रही है। अब मीन्स ब्रेन के अंदर का वातावरण जो है वो कुछ और चीज़ों का है। तो टेस्ट के लिए इन्वायरमेंट डेवलप होगा जब टेस्ट के लिए आप रिकॉल करोगे। एक्चुअली ये सब जो है फील नहीं होता है करने में कि आ, सर मैं दस बजे भी टेस्ट दे दूंगा, ये सब फील नहीं होगा कि मुझे रिकॉल नहीं हो रहा है, बट एक्चुअली आप देख लेना ऐसा करके आपको पता चल जाएगा कि आप जिस काम को एग्जाम से पहले ज़्यादा करते हो आपका ब्रेन उसी काम में ज़्यादा मन लगा रहता है। तो इसीलिए आपको एग्जाम से पहले एग्जाम के जैसा बन जाना होता है कि एग्जाम में जाना है तो एग्जाम के अलावा मेरे ब्रेन में कुछ भी नहीं होना चाहिए, ये सब कुछ बातें होती है। तो इसी वजह से कुछ जो बातें थी मैंने बता दिया। I hope आप समझ गए होंगे। थोड़ा फाइनल एग्जाम में भी मैं जंप कर दिया कर, कर गया हूँ। तो यहाँ पे यही सब बातें हैं। तो अब से मैं जो है टेस्ट जो है दिन में ही लूँगा, बारह बजे लूँगा। एंड ये जो है मैं लिख दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट। अब ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, इसको चेंज भी नहीं कर सकते हो, चाहे कुछ भी कर लो। मैं बारह बजे से इधर उधर नहीं करूँगा। और डेट को लेकर भी कुछ खास बात है, मैं डेट जो है चौदह, पंद्रह, सोलह, ये तीन डेट में से ही कोई डेट रख दूंगा, आ, क्योंकि एक लड़के ने भी कमेंट किया था और सही भी कमेंट है और ये मुझे पता है, बट बहुत सारे लोग ये टेस्ट नहीं बोल रहे थे आठ तारीख को लेने, इसलिए मैंने चेंज किया, अदरवाइज मैं चेंज नहीं करता, क्योंकि टेस्ट का जो है डेट जो है एंड टाइम जो है वो टीचर को ही डिसाइड करना होता है, स्टूडेंट के ऊपर ये नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि स्टूडेंट को देंगे तो वो तो लापरवाही करेंगे। आ, अगर मैं आपके पास दे रहा हूँ चौदह से अठारह तारीख के बीच में टेस्ट हो, तो कुछ लोग जो अच्छा से पढ़ ली वो तो बोलेंगे सर इस दिन को लीजिए चौदह तारीख को, लेकिन जो पढ़े ही नहीं है वो तो टेस्ट देना भी नहीं चाहते हैं, बट फिर भी एक ऑप्शन उसके पास है तो वो बोलेंगे सर अठारह को ही लीजिए, मीन्स वो टेस्ट से भागना चाह रहे हैं। तो फिर ऐसे में स्टूडेंट लापरवाह हो जाते हैं, स्टूडेंट के हाथों में कंट्रोल देना गलत बात हो जाती है। क्योंकि जानते ही हो अगर एचएस वाले बोल दें कि आपका एग्ज़ाम कब लिया जाए तो सभी लोग बोलेंगे आ, हम लोग का एग्ज़ाम अप्रैल में लिया जाए, बट ये पॉसिबल ही नहीं है, फरवरी या मार्च में एग्ज़ाम स्टार्ट ही हो जाएगा, तो वो आपके भरोसे नहीं चलेंगे। वो किसी से टाइम थोड़ी पूछते हैं कि कब एग्जाम हो, वो लोग खुद ही मीटिंग करेंगे, खुद ही डेट फिक्स करेंगे। वो ये भी नहीं पूछेंगे आपको इस सब्जेक्ट में कितना दिन का गैप चाहिए, छुट्टी चाहिए, उन वो ही लोग डिसाइड करेंगे। और अगर आपका मान लो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ है, फिजिक्स में फिजिक्स जो है केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री आपका हार्ड है, तो फिजिक्स के बाद आपको अगर चाहिए कम से कम चार दिन का गैप हो, बट अगर काउंसिल ने एक दिन का गैप दिया है तो एक दिन का ही गैप रहेगा, आप चार दिन उसे नहीं कर सकते हो। और मैथ जो है इजी है, आप बोलोगे कि एक दिन का गैप इनफ है मेरे लिए, बट अगर काउंसिल वहाँ पे पाँच दिन का गैप दिया हुआ है तो भाई पाँच दिन वेट करो, पाँच दिन पढ़ो। आप समझ ही रहे हो, ये एक्चुअली ये पसीना गिरा हुआ है, हाथ में बहुत पसीना हो रहा है तो पसीना गिर रहा है। हाँ, तो ये सब जो है समझ ही रहे हो, तो इसीलिए अब से मैं टाइम एंड ये सब मैं ही डिसाइड करूँगा, पहले ही बता दे रहा हूँ। बस मैं इस ज़्यादा से ज़्यादा यही कर सकता हूँ कि एग्ज़ाम जब टेस्ट लूँगा उसे दो सप्ताह पहले मैं बता दूँ, मैं एक हिंट दे दूंगा कि मैं टेस्ट लेने वाला हूँ, बस उसके बाद आप लोग फुल्ली प्रिपेयर हो जाना।
चलो आज के लिए इतना ही बताना था। टेस्ट जो है बारह बजे होगा, दोपहर के टाइम में होगा, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है बारह बजे होगा। ये मैं चौदह, पंद्रह, सोलह, ये मैं जस्ट आपको आठ तारीख या नौ तारीख को वीडियो में बता दूंगा। आठ या नौ तारीख को मैं बता दूंगा आपका टेस्ट किस तारीख को होगा। कुछ बताना है तो डेट के रिगार्डिंग कमेंट करना, टाइम के रिगार्डिंग अब कमेंट करना भी मत कोई कि सर इस टाइम पे लीजिए, टाइम मैंने फिक्स कर दिया, अब मैं इसी टाइम पे लूँगा। अगर किसी को प्रॉब्लम होगी तो वो मुझे पर्सनली व्हाट्सअप कर सकता है कि सर बारह बजे मेरा प्रॉब्लम है, ये हो, ये, ये मतलब कुछ कारणवश मैं बारह बजे एग्जाम नहीं दे पाऊँगा। उनके लिए मेरे पास सॉल्यूशंस हैं, मैं उन्हें सॉल्यूशंस बताऊंगा आपको करना क्या है, बट आपको उसके लिए मुझे से परमिशन ले लेना होगा। तो बस यही बताने थी। चलिए कमेंट करना है तो डेट कमेंट करना, टाइम फिक्स कर दिया है। चलिए पढ़ाई करते रहिए। Wishing you all the very best.